Hello everyone, welcome to your channel. आज पढ़ने जा रहे हैं हिस्टोलॉजी के हिस्टोलॉजी सब्जेक्ट का टॉपिक, ठीक है। और आज हम हिस्टोलॉजी के सब्जेक्ट में बात करने जा रहे हैं, डायरेक्ट बात करेंगे हम यहाँ पर Haematoxylin एंड eosin के बारे में बात करेंगे, ठीक है। सब तो सबसे पहले हम Haematoxylin के बारे में बात करेंगे, ठीक है, कि क्या हिस्ट्री होती है, क्या इंट्रोडक्शन है, कैसे इसको एक्सट्रैक्ट किया गया, कैसे तैयार किया गया, इसके बारे में जानेंगे। Then इसके बाद फिर eosin के बारे में जानेंगे और साथ में H & E staining जिसको बोला जाता है, जो रूटीन में हिस्टोलॉजी के लिए यूज की जाती है, उसके बारे में भी ए टू जेड देखेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर जान लेते हैं थोड़ी सी यहाँ पर हिस्ट्री का कंट्रीब्यूशन किस किस साइंटिस्ट का था उसके बारे में देख लेते हैं। और ये जो इम्पोर्टेंस है ये कंपटीशन से, और साथ में कह सकते हैं कि जो आप एकेडमिक एग्जाम देते हैं उसके रिगार्डिंग में भी ये इम्पोर्टेंस है, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर हम एक साइंटिस्ट की बात करेंगे जिनका नाम है वल्डेयर, ठीक ना। ये साइंटिस्ट का नाम याद रखिएगा। वल्डेयर ने क्या किया था, एक तरह कह सकते हैं कि ये पहले स्टार्टिंग में हिस्टोलॉजी में टेक्नीशियन थे, ठीक ना। जो हिस्टोलॉजी डिपार्टमेंट होता है हिस्टोपैथोलॉजी, वहाँ पर टेक्नीशियन थे। Then इसके बाद साथ में ये अपनी स्टडी को फर्दर कंटिन्यू रखे रहे और जा करके फिर ये हिस्टोलॉजी में एक तरह कह सकती हैं कि यहाँ पर अपना सबसे ज़्यादा जो होता है कंट्रीब्यूशन दिया और अपनी पूरी स्टडी को कंप्लीट किया, डॉक्टर की उपाधि को कंप्लीट किया, ठीक है। तो जो वल्डेयर होते हैं ये फॉर्मली स्टेबलाइज किए थे use of the haematoxylin in histology, ठीक ना। मतलब कि जो वल्डेयर थे अठारह सौ बासठ में, कह सकती हैं कि यहाँ पर एटीन एटीन सिक्सटी टू की बात कर रहे हैं, ठीक ना, 1862 की बात कर रहे हैं, जो कि ठीक है 1862 की बात कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर इन्होंने सबसे पहले क्या किया था कि जो Haematoxylin है, ठीक है, तो उसके बारे में ये इंट्रोड्यूस किया था और अपना कह सकती हैं कि एक इम्पोर्टेंस जो होता है कंट्रीब्यूशन दिया था, ठीक है, उसके बारे में बताया था। लेटर देन बाद में टू ईयर के बाद, ठीक ना, दो साल बाद 1864 में एक और साइंटिस्ट आए जिनका नाम था बोलमर्स, ठीक है ना। इन्होंने बताया ये कि combine the haematoxylin and alum as a mordant and obtain the more specific staining. ये इन्होंने ये बताया कि जो एक तरह का यहाँ पर एलम है वो मोर्डेंट की तरह काम करता है, इसको भी हम आगे देखेंगे। जबकि इसमें जो Haematoxylin है तो एक तरह का नेचुरल डाई है, जिसके कारण इसकी जो स्पेसिफिक एफिनिटी थी तो वो बहुत ही पुअर थी, ठीक है। तो इन्होंने फिर एक और जो होता है सबस्टांस को इंट्रोड्यूस करके बताया, खोज करके बताया एलम का, ठीक ना, जो कि एलम एज अ Mordant के रूप में काम करता है। जब ये इसको इस एलम को Haematoxylin के साथ मिक्स कर किया गया, मिक्स करके तैयार किया गया, then staining देखा गया तो स्टेनिंग की मोर स्पेसिफिक जो होता है ये फीचर्स देखने को मिला। ये कब बताया गया था? 1864 में। लेटर देन बाद में फिर एक और साइंटिस्ट आए जिनका नाम था हेडेंस, ठीक है ना। ये इन्होंने इंट्रोड्यूस किया था क्लासिकल Iron alum को, ठीक ना। किसको इंट्रोड्यूस किया था? Iron alum Haematoxylin को, जो कि used for the standard technique in the cytology, जो स्टैंडर्ड टेक्निक मानी जा रही है यहाँ पर साइटोलॉजी, उसको इंट्रोड्यूस किया था, ठीक है। लेटर देन बाद में एक और साइंटिस्ट आए जिनका नाम था इहरलिक, ठीक ना। इन्होंने ये बताया कि overcome to the stability of the haematoxylin and alum by adding the glacial acetic acid and simultaneously produce his formula for the haematoxylin use today. मतलब कहने के यहाँ पर ये है कि इन्होंने ये बताया कि पूरा जितने भी आप इसका कंपोजिशन तैयार किया, ठीक है ना, तैयार करने के बाद ये देखा कि इसमें अभी भी कुछ न कुछ इसका जो है तो डिफरेंशिएशन के रूप में बचा हुआ, ठीक है। तो यहाँ पर एक और रिजेंट को एडिंग किया बाय the alum के द्वारा, जिसको बोला जाता है ग्लेशियल एसिटिक एसिड, ठीक ना। तो ग्लेशियल एसिटिक एसिड को ऐड किया गया और फिर बताया कि ये जो Haematoxylin है अब जाकर के ये पूरी तरीके से क्या हो रहा है, एक कंट्रास्ट इमेज देने के लायक बन रहा है, ठीक है। ये लेटर देन बाद में बना। ये बहुत सारे अपना कंट्रीब्यूशन दिया, जब इनका हम रिसर्च पेपर पढ़ रहे थे तो उसमें देखा भी था, ठीक है। तो थोड़ी थोड़ी ये पॉइंट अपने माइंड में रखिए इनके बारे में, और सबसे ज़्यादा यहाँ पर वाल्डेयर के बारे में ज़रूर नाम रखिएगा, क्योंकि फर्स्ट ये इंट्रोड्यूस किए थे जो Haematoxylin है वो हिस्टोलॉजी डिपार्टमेंट में, ठीक है। इतना इनके बारे में जानिए। आगे समझते हैं, हम बात करेंगे डायरेक्ट जो होता है Haematoxylin के बारे में, ठीक है ना। तो Haematoxylin के बारे में बात करेंगे तो यहाँ पर ये देखेंगे कि Haematoxylin जो होता है इसकी ओरिजिन कैसे कैसे हुई है, ये चीज़ के बारे में जानेंगे, ठीक है। तो पहले इस शब्द को समझते हैं कि haematoxylin is derived from the old Greek word, ठीक है, जिसका मीन्स बता रहा है यहाँ पर कि हिमेटो, हिमेटो का मीन्स क्या होता है, ब्लड, ठीक ना। और जाइलिन मतलब कि जाइलोल का मीन्स होता है वुड मीन्स लकड़ी, ठीक है ना। इसको नेचुरली जो होता है क्या किया जाता है, एक्सट्रैक्ट किया जाता है एक पेड़ से जिसका नाम होता है यहाँ पर हिमेटोजाइलोन कैपिचिनम, ठीक है ना। इसका नाम होता है, आगे और भी इसका डिटेल्स देखेंगे। यहाँ से ये, ये पेड़ को जो होता है इस तरीके से ये पेड़ होता है, यहाँ से इसके बर को क्या किया जाता है, एक्सट्रैक्ट किया जाता है, ठीक ना। लोग वुड मतलब क्या होता है कि इसकी जो छाल होती है, बर होती है, उसको जो होता है एक्सट्रैक्ट किया जाता है, ठीक है।
ये मोस्ट इंपॉर्टेंट यूजफुल डाई के रूप में यूज की जाती है हिस्टोपैथोलॉजी में and cytology and immunohistochemistry में, ठीक है ना। मोस्ट कॉमनली के रूप में ये यूज की जाती है। Basic in natural and stain the acidic component of the tissue nucleus mitochondria. कहने का मतलब ये है कि ये जो डाई होती है एक तरह का है बेसिक नेचर की होती है, जो कि स्टेन करती है acidic component of the tissue, ठीक ना, कि टिश्यू के जो एसिडिक कंपोनेंट्स होती हैं न्यूक्लियस माइटोकॉन्ड्रिया, इनको स्टेन करने का काम करती है। साथ में it is one of the best nuclear stain, इसको जो होता है बेस्ट न्यूक्लियर स्टेन भी माना जाता है, ठीक ना, माना जाता नहीं मतलब होता ही है। क्लियर, इतना आप इसके बारे में समझ के रखिए, आगे भी डिटेल समझ लेते हैं, ठीक है। बात करेंगे हम डायरेक्ट जो होता है Haematoxylin के बारे में और इंट्रोडक्शन, ये थोड़ी सी हमने यहाँ पर जान लिया। अब यहाँ पर थोड़ी सी इसकी हिस्ट्री समझेंगे कि एक्चुअल में ये जो पेड़ है, ठीक है, तो कैसे कैसे ये आया चीज को समझेंगे। Haematoxylin जो होता है एक तरह की मोस्ट कॉमनली यूज डाई होती है पैथोलॉजी लेबोरेटरी में, या कह सकते हैं हिस्टोपैथोलॉजी लेबोरेटरी में, जो कि यूज किया जाता है। इसका combination with the eosin, eosin के साथ यूज किया जाता है। Dye is the almost indispensable for the routine morphological visualization of the tissue is the every histopathologist, ठीक है ना। मतलब कि रूटीन में यूज करने वाली एक तरह कह सकते हैं कि डाई होती है जो कि इओसिन के साथ कॉम्बिनेशन करके यूज किया जाता है, ठीक ना। Haematoxylin is a good nuclear stain, ठीक ना, वही चीज अभी समझा, जो कि स्टेन करती किसको, न्यूक्लियाई ब्लू ब्लैक कलर, ठीक ना। न्यूक्लियाई को स्टेन करेगी तो ये आपको ब्लू ब्लैक कलर का दिखाई देगा। हाउ एवर इस प्रकार से the dye also stain the collagenous materials, mineral and the myelin fibres, इन सभी को स्टेन करने की भी क्षमता रखती है, ठीक है। कुछ इस तरीके से तैयार किया जाता है। ये होता है बर, ये इसको बोला जाता है बर के छाल। फिर जब इसको क्या किया जाता है, इसकी ग्राइंडिंग की जाती है तो इस तरीके से ये हो जाता है चूर्ण के रूप में, ठीक है। अब यहाँ से इसकी थोड़ी सी हिस्टोलॉजी समझते हैं, ठीक ना। एक्चुअल में ये जो पेड़ होता है, मतलब कि नेचुरल डाई है, तो यहाँ पेड़ से जो होता है इसको क्या किया जाता है, एक्सट्रैक्ट किया जाता है। एक्सट्रैक्ट का मतलब होता है प्राप्त करना, इस चीज को आप माइंड में रखिएगा, ठीक है। तो एक पेड़ है जिसका नाम होता है हीमेटोजाइलम कैपिचिनम, ठीक ना। ये ट्री का नाम याद रखिएगा, हीमेटोजाइलम कैपिचिनम। ये एक्चुअल में कहाँ पाया जाता है, मैक्सिको में, ठीक ना। और मैक्सिको में एक स्टेट है जिसका नाम है कैपिची, ठीक ना। इसका कैम्पिची ये क्या नाम है, इसका स्टेट का नाम है, ठीक है। तो सबसे पहले इसको वहां पर ही विजुलाइज किया गया, देखा गया था और इसका नाम दिया फिर हीमेटोजाइलम कैपिचिनम। अब ये रिसेंटली जो होता है वेस्ट इंडीज में भी अवेलेबल है, ठीक है।
अब यहाँ पर थोड़ी सी स्टोरी समझिए। एक्चुअल में जो ये पेड़ है Haematoxylum कैपिचिनम, ये मेक्सिको में जो वहाँ के आदिवासी लोग हैं, ठीक ना, जो वहाँ ये रहने वाले पब्लिक है, पीपल है, तो वहाँ इनको जो है तो एक तरह का से कह सकती हैं प्रॉपर्टीज मानी जाती है उनकी, ठीक है। मतलब कि ये पूरी प्रॉपर्टीज ही मानी जाती है। क्यों? क्योंकि इसी पेड़ के थ्रू उनका पूरा जो होता है जीवन काल यूटिलाइज होता है, ठीक है। तो इसका सबसे पहले यूज किया जाता था टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज में, ठीक ना। टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज जो कपड़ा उद्योग इंडस्ट्रीज होती हैं वहां पर इसका यूज किया जाता था। लेटर देन बाद में वही जो अभी हमने साइंटिस्ट का बताया, बल्डियर ने 1862 में इसको इंट्रोड्यूस किया हिस्टोलॉजी लेबोरेटरी में, और तब से बताया कि ये एक तरह कह सकते हैं कि नेचुरल डाई है जो कि कैपिचिनम ट्री से एक्सट्रैक्ट की जाती है। क्लियर। अब यहाँ पर जो हम बार बार बोल रहे हैं आपके माइंड के लिए कि एक्सट्रैक्शन क्या होता है, तो एक्सट्रैक्शन एक तरह कह सकते हैं किसी चीज़ को प्राप्त करना, ठीक है। तो हम ही हिमेटो Haematoxylin को कैसे प्राप्त करते हैं ये चीज़ को समझिए। सबसे पहले क्या किया जाता है, जो ये पेड़ होता है कैपिचिनम, तो इसके जो होता है बर्क को क्या किया जाता है, कट किया जाता है, ठीक ना। कॉप्च जिसको बोलते हैं, ठीक है, बर या बोलिए कॉप्च मतलब उसकी छाल को स्मॉल पीसेस के रूप में इसको एक्सट्रैक्ट किया जाता है। देन इसके बाद वाटर में इसको बॉयल किया जाता है, ठीक है। जब फर्स्ट इस वाटर के साथ इसको बॉयल किया जाएगा तो ये ऑरेंज रेड कलर सॉल्यूशन में जो होता है फॉर्म हो जाता है, बन जाता है। नेक्स्ट फिर जब ऐसे जैसे जैसे इसको कोल किया जाएगा, जैसे आप बॉइलिंग किए तो ये रेड कलर का दिखाई दिया आपको, ऑरेंज रेड कलर। फिर जब इसको ठंडा करेंगे तो ये ब्लैक कलर का जो आपको जो होता है नजर आएगा, ठीक है। फिर दिन इसके बाद जैसे आप इसको कूल करेंगे तो इसका एक प्रेसिपिटेट फॉर्म को आपको नजर आएगा, मतलब कि इस तरीके से आप कंटेनर में जब इसको बॉइलिंग करेंगे तो यहाँ पर इस तरीके से आपको एक प्रेसिपिटेट फॉर्म होगा। और वो प्रेसिपिटेट जो फॉर्म कैसे हो रहा है, जब उसमें आप यूरिया ईथर जब ऐड करेंगे तब जाकर के वो प्रेसिपिटेट फॉर्म देगा। और जब प्रेसिपिटेट फॉर्म देगा तो उसका कलर आपको ब्राउनिश टिंट के रूप में दिखाई देगा, ठीक है। मतलब कि पाउडर फॉर्म में आपको नजर आएगा, ब्राउनिश कलर का रहेगा। क्लियर। फर्दर इसको क्या किया जाएगा, प्यूरिफाइड किया जाएगा। तो ये जो होता है जो प्यूरिफाइड किया जाएगा तो सोल्ड कमर्शियली ये मार्केट में आपको नजर आएगा, ठीक है ना। मतलब कि ये पाउडर फॉर्म में नजर आएगा, पाउडर फॉर्म में अवेलेबल रहता है मार्केट में, ठीक है। The compound haematoxylin has almost no staining capability. कहने का मतलब ये है कि जो ये कंपाउंड तैयार किया गया है Haematoxylin का, इसके अंदर इतनी कैपेबिलिटी नहीं होती है कि ये स्टेनिंग कर सके, unless a mordant is used. तभी इसको लिए क्या यूज किया जा रहा है, जो होता है Mordant यूज किया जा रहा है। Clear. To enhance the its the staining capability. जैसे ही ये Mordant यूज किया जाएगा तो इसकी स्टेनिंग की कैपेबिलिटी क्या हो जाएगी, इनहेंस हो जाएगी, मतलब कि बढ़ जाएगी, ठीक है ना। क्लियर। इतना आप इसके बारे में समझे। और आगे समझिए, अब इसके लिए जो एक्सट्रैक्शन किया जा रहा है तो इसके लिए दो प्रोसेस होती है। ऑक्सीडेशन करने की जो होता है Haematoxylin को ऑक्सीडेशन करने की दो प्रोसेस होती है। एक होती है नेचुरल ऑक्सीडेशन, सेकंड होती है यहाँ पर केमिकल ऑक्सीडेशन। लेकिन इन दोनों में आने से पहले चीज को समझिए कि haematoxylin has the no capability to act as a dye, मतलब इसके पास ऐसी प्रॉपर्टीज कैपेबिलिटी नहीं है कि ये डाई की तरह काम करे, ठीक है ना। Its oxidation product haematin is a big purple colour dye, मतलब कि जो हीमेटिन प्रोडक्ट तैयार हुआ है इसके रिलेटेड ऑक्सीडेशन के लिए, तो ये कैसा होता है, बिग पर्पल डाई के रूप में रहता है, ठीक है ना। इसलिए यहाँ पर ऑक्सीडेशन की जरूरत पड़ रही है। तो oxidation is the haematoxylin to the haematin, जब ऑक्सीडेशन करेंगे तो Haematoxylin जो होता है हीमेटिन में कन्वर्ट होता है, can be done by the two ways, ठीक ना। मतलब कि कहने को मीन्स ये है कि जो Haematoxylin होता है हीमेटिन में कन्वर्ट करने के लिए यहाँ पर दो रास्ते अप्लाई किए जा रहे हैं, ठीक है। एक होता है यहाँ पर नेचुरल ऑक्सीडेशन, सेकंड होता है केमिकल ऑक्सीडेशन। तो नेचुरल ऑक्सीडेशन जो होता है आप कह सकते हैं यहाँ पर कि सनलाइट और एयर, इन दो की एक्सपोजर जब किया जाता है तभी जा कर के ये ऑक्सीडेशन हुआ जा होता है, ठीक ना। और इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, रिपेनिंग बोलते हैं। क्लियर। करते कैसे हैं, कुछ खास इसके लिए प्रिकॉशन या कि मेथड अप्लाई नहीं की जाती है। जो आप छाल निकालें उस कैपिचिनम ट्री का, ठीक है, तो उसको आप सनलाइट एयर में डाल दीजिए अप्रोक्सीमेटली थ्री मंथ के लिए, तो उसमें ऑक्सीडेशन की प्रोसेस कंप्लीट हो जाती है, ठीक है ना। हाउएवर इस the useful staining life the dye is the longer by the natural ripening process है। नेचुरल रिपेनिंग जो प्रोसेस की जा रही है तो इसकी स्टेनिंग जो होता है यूजफुल लॉन्गर तक रह सकती है, लेकिन अभी भी इसके अंदर इतनी कैपेबिलिटी नहीं होती कि स्टेनिंग कर सके, इसको भी और भी फर्दर प्रोसेस से गुजरना पड़ेगा। सेकंड यहाँ पर होती है केमिकल ऑक्सीडेशन। केमिकल ऑक्सीडेशन नाम से पता चल रहा है केमिकल, तो इसमें हम क्या यूज करते हैं, हाइड्रोजन परऑक्साइड, सोडियम आयोडेट और मर्क्यूरिक ऑक्साइड, ये जो है तो यूज किया जाता है एज अ केमिकल के रूप में, ठीक है। और सोडियम आयोडेट जो होता है मोस्ट कॉमनली ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है, ये चीज को आप समझ के रखिएगा, ठीक है। तो जब ये केमिकल के थ्रू आप इसका ऑक्सीडेशन करेंगे तो जो Haematoxylin होता है ये कन्वर्ट हो जाता है एक्सटेंड इज हीमेटिन, मतलब कि तुरंत ये हीमेटिन में कन्वर्ट हो जाता है। Clear. However the dye has a short useful life span, तो भी यहाँ पर क्या बता रहा है कि इसकी जो लाइफ स्पेन होती है तो बहुत ही कम डेज तक ही रहती है, कुछ ही दिन तक रहती है। यहाँ पर ये चीज पॉइंट बता रहा है। लेकिन इसके लॉन्ग लाइफ स्पेन को बनाने के लिए और भी फर्दर प्रोसेस से गुजरना पड़ेगा, इसके आगे हम समझ लेते हैं।
अब यहाँ पर जो हम बार बार आपको यूज कर रहे हैं कि मोडांट क्या होता है, डाई मोडांट क्या होता है, जो कि उसकी एफिनिटी को इन्हेंस कर रहा है, तो उसके बारे में समझ लीजिए। एक्चुअल में जो हिमेटिन आप तैयार किए हैं, ठीक है, जो Haematoxylin से हिमेटिन तैयार किए हैं, तो इसके पास क्या होता है, वीक आयन होता है। वीक आयन का मतलब क्या है, यहाँ पर जो आयन शब्द है तो मतलब कि इसके पास क्या है, निगेटिव चार्ज है, ठीक ना। Can not combine with the nucleic acid in the nucleus है। क्यों? क्योंकि जो न्यूक्लिक एसिड होता है इसके पास जो होता है पॉजिटिव आयंस होती हैं, ठीक है ना, और जो हिमेटिन है तो वो निगेटिव आयन है, तो ये दोनों क्या हो सकती हैं कि एक दूसरे से कंबाइन नहीं हो सकती हैं, ठीक ना। इनको अगर कंबाइन करवाना है तो हिमेटिन के साथ यहाँ पर क्या करेंगे, मोडांट का यूज करेंगे, ठीक ना। मोडांट का यूज कर, करना पड़ेगा और मोडांट के रूप में यहाँ पर मेटेलिक साल्ट का यूज किया जा रहा है, ठीक है। अब जैसे ही आप इसको मोडांट को, मेटेलिक साल्ट को हिमेटिन के साथ ऐड करेंगे तो ये कैटानिक डाई के रूप में जो होता है कन्वर्ट हो जाता है, और कैटानिक जो होता है पॉजिटिव चार्ज होता है, ठीक है ना। Metal complex is form that the behaves as a strong basic dyes and combine with the nucleic acid. जैसे ही ये कैटाइन, कैटायनिक डाई को आप इसके साथ ऐड करेंगे, मतलब मोडांट को आप ऐड करेंगे, तो ये एक कॉम्प्लेक्स का फॉर्मेशन करेगा, ठीक है ना, और स्ट्रॉन्ग जो होता है बेसिक डाइस बना देगा। अब जैसे ये बेसिक डाई बन गई तो ये इसके साथ कंबाइन हो जाएगी न्यूक्लिक एसिड के साथ, और न्यूक्लिक एसिड के साथ कंबाइन होगी तो न्यूक्लियस को जो होता है ये स्ट्रॉन्ग कलर देने का काम कर जाएगी, ठीक है। अब होगा क्या यहाँ पर कि जैसे ये न्यूक्लिक एसिड इसके साथ कंबाइन हुआ तो ये ब्लूइश या कि ब्लैक कलर में जो होता है उसको स्टेन करके दे देता। लेकिन यहाँ पर यह बताया गया है कि मोडांट जो होता है इसके भी कुछ टाइप्स होती हैं। The types of the mordant determine the types of the tissue affinity, ठीक ना। इसकी टिश्यू एफिनिटी डाई के, ठीक ना, डाई के टिश्यू एफिनिटी और मोडांट को डिटरमाइन करने के लिए यह कह सकती हैं कि उसके जो टिश्यू है उसको कलर को इन्हेंस करने के लिए, ठीक है, कुछ यहाँ पर मोडांट को जो होता है बताया गया जो कि इसके आधार पर है, ठीक है। किसके आधार पर ये Haematoxylin को रखा गया है, मोडांट के आधार पर, ठीक है ना। जिसमें से एलम यूज किया जाएगा, ठीक ना, एलम या इसी को हम एल्यूमिनियम बोलते हैं। आयरन यूज किया जा रहा है, मोलिब्डेनम है, टंगस्टन है, लेड साल्ट है, ठीक ना, ये सभी यूज किया जा रहा है एज अ मोडांट के रूप में। और ये जैसे आप मोडांट का यूज करेंगे और उसके साथ कंबाइन करेंगे बेसिक डाइज के साथ में, तो ये टिश्यू की एफिनिटी को इन्हेंस करेगा, मतलब कि टिश्यू की एफिनिटी को बढ़ा देगा, ठीक है ना। अब जैसे ही टिश्यू की एफिनिटी को बढ़ाएगा तो वो अच्छे तरीके से स्टेन हो जाएगा, क्लियर। ये इस तरीके से इसकी प्रोसेस को बताया जाता है। अब यहाँ पर हम बार बार जो शब्द यूज कर रहे हैं मोडांट, इसको समझ लीजिए कि एक्चुअल में वर्क कैसे करता है कि मोडांट डाई कॉम्प्लेक्स, ठीक ना, ये एक तरह का डाई कॉम्प्लेक्स होता है जो कि लैग का काम करता है, मतलब कि ब्रिज का काम करता है, combine with the tissue to form the tissue mordant dye, ठीक ना। इस इमेज को समझिए, ये टिश्यू है आपके पास, ठीक ना, और ये मोडांट को जैसे अप्लाई करेंगे और ये आप डाई लोगे, ठीक है ना, तो ये जैसे आप मोडांट के इसके साथ अप्लाई करेंगे, साथ में डाई को भी अप्लाई करेंगे, तो ये टिश्यू की क्या करेगा, एफिनिटी को इनहेंस कर देगा, ठीक है ना। और ये एक तरह कैसा होता है, इनसोल्यूबल होता है, मतलब कि ये पानी में घुलनशील नहीं होता है। क्लियर। तो आप हमेशा माइंड में रखिएगा जो मोडांट होता है लेक या कि ब्रिज का काम करता है, ठीक ना, किसके बीच में, टिश्यू और डाई के बीच में ये जो होता है एक तरह का लेक या कि ब्रिज का काम करता है, ठीक है। आगे समझिए टाइप्स ऑफ द Haematoxylin. जो टाइप्स है Haematoxylin को, इसको जो होता है डिफरेंट मोडांट के रूप में, या कह सकते हैं कि according to the combination with the different mordant, इसके आधार पर इसको क्लासिफाइड करके रखा गया है। ऐसे समझिए सिंपल भाषा में कि जो Haematoxylin है उसको मोडांट के आधार पर क्लासिफाइड करके बताया गया है। तो सबसे पहले यहाँ पर क्या है, Iron haematoxylin है, सेकंड है Alum haematoxylin, थर्ड है टंगस्टन, ठीक है, फोर है लेड, और फाइव है मोलिब्डेनम और सिक्स है यहाँ पर only haematoxylin no mordant attached, ठीक है ना। बेसिकली यहाँ पर जो होता है फाइव सिक्स इसके रिगार्डिंग में रखा गया है। अब आगे समझिए यहाँ पर जो टाइप्स हैं इसके, ठीक ना, मोडांट के आधार पर Haematoxylin को सबसे पहले एलम है, तो एलम को भी क्या किया गया है, फर्दर क्लासिफाइड करके बताया गया, मतलब कि एलम के आधार पर भी कुछ Haematoxylin होते हैं। फर्स्ट यहाँ पर है इहरलिक्स, ठीक ना, इहरलिक्स Haematoxylin, मेयर्स है, हैरिस है, गिल्स है, कोल्स Haematoxylin, डिलाफाइड डिलाफील्ड Haematoxylin और कैरजी, ठीक ना, ये सभी Haematoxylin यूज किए जा रहे हैं एलम Haematoxylin के आधार पर। क्लियर, इन सभी को आप अपने माइंड में नाम याद करके रखिएगा। क्लियर। नेक्स्ट यहाँ पर समझिए आप, ये जो जितने भी मोडांट यहाँ पर बताया जा रहा है इनका थोड़ी सी बेसिक और फीचर से हम समझ लेते हैं, ठीक ना। थोड़ी सी डिटेल्स यहाँ पर क्लासेस होगी तो आप क्लासेस को कंसंट्रेट होकर के जरूर सुनिएगा क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंस है ये। यहाँ पर स्टेन का नाम बताया गया है, मोडांट कौन सा यूज किया जा रहा है, बेसिकली कौन सी प्रोसेस हो रही है, ठीक ना, ऑक्सीडेशन में क्या यूजेस है उसका, स्टेनिंग टाइम क्या है और लाइफ स्पेन क्या होती है, ठीक है ना। ये हर्लिक्स Haematoxylin जो होता है इसमें पोटास एलम यूज किया जाता है, नेचुरल ऑक्सीडेशन प्रोसेस होती है, न्यूक्लियर और इयोसिन को स्टेन करने के साथ स्टेन करने के लिए यूज किया जाता है, ठीक है। और इसका टाइम जो होता है 20 से लेकर के 45 मिनट होता है और लगभग आप एक साल से ऊपर इसको स्टोर करके रख सकती हैं, ठीक है ना। अब यहाँ पर दो शब्द आपको एक्सप्लेन करेंगे, एक आपको मिलेगा देखने को यहाँ पर पी और एक मिलेगा यहाँ पर आर। पी फॉर होता है प्रोग्रेसिव स्टेन और आर फॉर होता है रिग्रेसिव स्टेन, ठीक है। इसके बारे में समझिए। मेयर्स Haematoxylin सेकंड यहाँ पर स्टेन है, इसमें अमोनियम और पोटास यूज कर सकते हैं। इसमें जो ऑक्सीडेशन की प्रोसेस हो रही है, केमिकल ऑक्सीडेशन हो रहा है, sodium iodate most commonly use किया जा रहा है, nuclear stain used with the eosin, ठीक ना। और इसमें जो स्टेनिंग की जा रही है तो प्रोग्रेसिव में आपको फाइव टू टेन मिनट्स देखने को मिलेगी, ठीक ना। रेग्रेसिव स्टेन के लिए टेन टू ट्वेंटी मिनट्स देखने को मिलेगी और इसको आप थ्री टू फोर मंथ तक स्टोर करके रख सकते हैं, प्रिपेयर करेंगे जब। नेक्स्ट हैरिस हीमेटॉक्सिलिन अमोनियम और सोडियम एलम यूज किया जा रहा है। इसमें केमिकल प्रोसेस और ऑक्सीडेशन की मर्क्यूरिक ऑक्साइड यूज किया जा रहा है, ठीक ना। सेम यहाँ पर भी एप्लीकेशन इसके हैं। टाइमिंग की अगर बात करेंगे तो प्रोग्रेसिव स्टेन के लिए four to thirty second use किया जाएगा, रिग्रेसिव स्टेनिंग के लिए five to fifteen minutes use किया जाएगा और लगभग तीन मंथ तक इसको भी आप स्टोर कर सकते हैं, ठीक है। गिल्स की बात करेंगे यहाँ पर तो अमोनियम सल्फेट यूज किया जा रहा है मॉडर्न के रूप में, केमिकल ऑक्सीडेशन प्रोसेस हो रही है, न्यूक्लियर स्टेन यूज इन दोनों के लिए यूज किया जाता है। टाइमिंग की बात करेंगे फाइव टू फिफ्टीन मिनट और थ्री मंथ के लिए लाइफ स्पेन। कोल्स हीमेटॉक्सिलिन की बात करेंगे, पोटास एलम यूज किया जा रहा है, केमिकल प्रोसेस हो रही है, ठीक ना। न्यूक्लियर विथ इओसिन यूज किया जा रहा है, बीस से लेकर पैंतालीस मिनट इसका टाइमिंग है और लगभग थ्री मंथ स्टोर कर सकती हैं। डीला फील्ड हीमेटॉक्सिलिन की बात करेंगे तो अमोनियम एलम यूज किया जा रहा है, नेचुरल ऑक्सीडेशन प्रोसेस हो रही है, ठीक है। और न्यूक्लियर इओसिन एप्लीकेशन के लिए यूज किया जा रहा है, पंद्रह से लेकर के बीस मिनट का टाइम लगेगा और लगभग एक साल से ऊपर तक स्टोर करके रख सकते हैं, ठीक ना। कैरजी हीमेटॉक्सिलिन की बात करेंगे तो पोटास एलम यूज कर रहा मॉडर्न के रूप में, केमिकल ऑक्सीडेशन प्रोसेस हो रही है, nuclear stain with eosin use किया जा रहा है। प्रोग्रेसिव के लिए एक से दो मिनट का टाइम लगेगा और रिग्रेसिव के लिए टेन मिनट का टाइम लगेगा और लगभग सिक्स मंथ तक आप लाइफ स्पेन के रूप में स्टोर कर सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ को आप हमेशा अपने माइंड में रखिए कि यहाँ से क्वेश्चन जरूर जनरेट होते हैं कंपटीशन में और साथ में एकेडमिक में भी लिखने के लिए, ठीक है। आगे समझ लेते हैं यहाँ पर कि इसका कंपोजिशन, ठीक है ना, जो जितने भी हम यहाँ पर हीमेटॉक्सिलिन यूज कर रहे हैं, ठीक है, जिसको हम हीम एलम भी बोलते हैं, तो यहाँ पर सभी कंपोजिशन समझ लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पर है इहरलिक हीमेटॉक्सिलिन। इसमें आप हीमेटॉक्सिलिन टू ग्राम यूज करेंगे, absolute alcohol hundred M L, distil water hundred M L, ठीक है, और glycerine hundred M L, glacial acetic acid ten M L और पोटास एलम फिफ्टीन ग्राम लगभग, ठीक ना। इतना आप मिक्स करके तैयार कर सकते हैं। मेयर्स हीमेटॉक्सिलिन की बात करेंगे तो हीमेटॉक्सिलिन वन ग्राम रहेगा, ठीक ना, डिस्टिल वाटर हाँ एक लीटर रहेगा, ठीक ना, एक हजार M L, potash alum fifty gram रहेगा, सोडियम आयोडेट जीरो पॉइंट टू ग्राम रहेगा, सिट्रिक एसिड वन ग्राम और क्लोरेड हाइड्रेट फिफ्टी ग्राम, ठीक ना। ये सभी यूज किए जा रहे हैं किसके लिए, इन दोनों के कंपोजिशन के लिए। Next Harris haematoxylin, Harris haematoxylin में zero point two point five gram haematoxylin रहेगा, absolute alcohol 50 M L, distil water 500 M L, mercuric oxide 1.5 gram, glacial acetic acid 20 M L और पोटास एलम 50 ग्राम। ये आप यूज करके तैयार कर सकते हैं। गिल्स Haematoxylin की बात करेंगे तो Haematoxylin 2 ग्राम रहता है, sodium iodate 0.2 gram, aluminium sulphate 17.6 gram, distil water 750 M L और ethylene L glycol 250 M L, glacial acetic acid 20 M L. इन सभी को तैयार कर सकते हैं आप एक कंटेनर में, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर समझिएगा कोल्स Haematoxylin, इसको तैयार करने के लिए Haematoxylin 1.5 ग्राम लेंगे, ठीक है ना। Saturated aqueous potash alum 700 M L, 1% iodine in 95% alcohol 50 M L, distil water 250 M L, ठीक है ना। डीलाफील्ड Haematoxylin यूज करेंगे, Haematoxylin को 4 ग्राम, 95% अल्कोहल को 125 एम एल, ठीक ना, saturated aqueous potash alum 400 M L और ग्लिसरीन को 100 एम एल, ठीक है ना। इन सभी को मिक्स करके आप इस Haematoxylin को तैयार करिए। कैरजी Haematoxylin में haematoxylin 5 gram, potash alum 25 gram, potassium iodate 0.1 gram, distil water 400 M L और ग्लिसरॉल 100 एम एल। इन सभी का आप यूज करके भी तैयार कर सकते हैं। क्लियर। नेक्स्ट यहाँ पर है types of the iron haematoxylin. Iron के आधार पर ही Haematoxylin को बताया गया है। बिगट्स Haematoxylin, हेडनहेंस Haematoxylin, बरहाफ्स Haematoxylin और लोएज Haematoxylin, ठीक है ना। इन चार को भी आप याद रखिएगा ना, कभी कभी कभार पूछ देता है यहाँ से भी। क्लियर। इन सभी को थोड़ी सी और एप्लीकेशन वगैरह समझ लेते हैं कैसे क्या किया जाता है। सबसे पहले यहाँ पर हम देखेंगे बिगट्स Haematoxylin, इसमें फेरिक क्लोराइड Mordant के रूप में यूज किया जाता है, नेचुरल ऑक्सीडेशन प्रोसेस होती है, ठीक है ना। Nuclear stain with acid dyes stain the nucleus brown black colour, कहने का मतलब ये है कि न्यूक्लियर स्टेन और एसिड डाई के साथ यूज किया जाता है। जब न्यूक्लियस का आप स्टेन करेंगे तो वो ब्राउन टू ब्लैक कलर का दिखाई देगी। 15 से 30 मिनट का टाइम लगता है, ठीक है। हेडनहेंस Haematoxylin में फेरिक अमोनियम सल्फेट यूज किए जाते हैं, नेचुरल ऑक्सीडेशन प्रोसेस होती है। और इंट्रासेलुलर डिटेल्स अगर देखना है तो इन सभी के लिए आप स्टेन करिए, ठीक है। 30 से लेकर 45 मिनट लगभग थर्टी, सिक्सटी डिग्री से टेम्परेचर में, और रूम टेम्परेचर में अगर करना है तो आपको चौबीस से बारह से चौदह घंटे का टाइम लगेगा, ठीक है ना। बरहाप्स की अगर बात करेंगे यहाँ पर तो फेरिक क्लोराइड यूज किया जाएगा, नेचुरल ऑक्सीडेशन होगा, इलास्टिक फाइबर के लिए स्पेसिफिक माना जाता है, ठीक है ना। 25 से लेकर के 60 मिनट इसका टाइमिंग रहता है स्टेनिंग का। लोएज Haematoxylin में फेरिक अमोनियम सल्फेट यूज किया जाता है, नेचुरल ऑक्सीडेशन होती है और ये माइलिन टिश्यू के लिए यूज किया जाता है, ठीक।
इतना इनके बारे में आप जानकारी रखिए। नेक्स्ट यहाँ पर समझेंगे इसका कंपोजिशन, ठीक ना। बरहाप्स का कंपोजिशन क्या है कि Haematoxylin सॉल्यूशन, ठीक ना, और इधर आयरन सॉल्यूशन, दोनों का नाम दिया गया। तो Haematoxylin यहाँ पर वन ग्राम लेंगे, ठीक ना, और थर्टी परसेंट एक्वास फेरिक क्लोराइड को फोर एम एल लेंगे, ठीक है। एब्सोल्यूट अल्कोहल हंड्रेड एम एल और हाइड्रोक्लोरिक एसिड वन एम एल, ठीक है ना, और डिस्टिल वाटर 95 एम एल, इसको तैयार कर लेंगे। नेक्स्ट यहाँ पर हेडन हेंस Haematoxylin में दो चीज यूज किया जा रहा है, तो haematoxylin 0.5 gram, absolute alcohol 100 M L और डिस्टिल वाटर 90 एम एल, ठीक ना। आयरन सॉल्यूशन के लिए ferric ferric ammonium sulphate 5 gram और डिस्टिल वाटर 100 एम एल, ठीक है। बरहाप्स के लिए स्टॉक सॉल्यूशन तैयार अगर करना है तो 5 परसेंट अल्कोहलिक हाइड्रो Haematoxylin का 10 एम एल लेंगे, 10 परसेंट फेरिक क्लोराइड का 4 एम एल ले लेंगे, ठीक ना, और लुगल्स आयोडीन का है 4 एम एल ले लेंगे। इसको भी आप तैयार करके प्रिपेयर कर लेंगे, क्लियर। नेक्स्ट अब यहाँ पर है tungsten haematoxylin. Tungsten haematoxylin में बेसिकली आप इतना समझ के रखिए कि इसमें फास्फोटंगस्टिक एसिड Haematoxylin यूज किया जाता है एज अ एग्जांपल के रूप में, जो कि ये कैसा काम करता है, एज अ Mordant के रूप में काम करता है। जो Haematoxylin होता है वो ऑक्सीडाइजिंग नेचुरली तरीके से हो रहा है, ठीक ना, जिसमें से potassium permanganate as a oxidising agent के रूप में यूज कर रहे हैं। प्रिपेयर अगर करना है इसको तो आप हीमेटिन को रिक्वायर करिए, लेकिन ऑक्सीडेशन की यहाँ पर प्रोसेस नहीं होगी, ठीक है ना। रूटीन स्टेनिंग की अगर बात करेंगे तो किसके किसके लिए यूज किया जा सकता है, या नर्वस टिश्यू जो होते हैं, ठीक है ना, और also the muscles striation and fibrin, ये जितने भी होते हैं इसके लिए यूज किया जाता है। जब इसको आप स्टेन करेंगे तो ये shades of the blue and red colour का दिखाई देगा। प्रोग्रेसिव स्टेन में इसकी टाइमिंग की बता बात करें तो एक से लेकर के 16 घंटे लग सकता है, ठीक ना। टेम्परेचर अगर रूम टेम्परेचर है, ठीक है, अगर आप 60 डिग्री का टेम्परेचर देंगे तो लगभग ये एक से लेकर के दो घंटे के अंदर कंप्लीट हो जाएगा, क्लियर। इतना आप इसके बारे में समझ के रखिए। नेक्स्ट यहाँ पर समझेंगे मोलिडेनम हीमेटोजाइलिन, ठीक ना, ये कि हीमेटॉक्सिन, दोनों आप प्रोनाउंसिएशन कर सकती हैं। इसमें molybdic acid as a mordant के रूप में यूज किया जा रहा है। Most accepted molybdenum haematoxylin use किया जाता है इज द थॉमस Haematoxylin, ठीक है ना। Hydrogen peroxide used for the oxidation, ठीक, क्लियर। और collagen granules and in endocrine cells, इन सभी के लिए स्टेन करने के लिए यूज किया जा रहा है, जिसमें से अगर आप स्टेन करेंगे तो कोलेजन जो होता है वायलेट टू ब्लैक कलर का दिखाई देगा, अर्जेंटीना फिन सेल्स जो होती है ये ब्लैक कलर की दिखाई देगी, और न्यूक्लियाइज होता है प्ले पेल ब्लैक कलर का दिखाई देगा, क्लियर। ये किसमें दिखाई दे रहा है, मोलिब्डेनम Haematoxylin में, क्लियर।
अब यहाँ पर सेकंड हम जानेंगे इयोसिन के बारे में। इतना पूरी हमने जानकारी किसके बारे में दिया है अभी तक, ये Haematoxylin के बारे में दिया है। सेकंड यहाँ पर जो यूज किया जाता है इसी के रिगार्डिंग में इयोसिन। इयोसिन को आप काउंटर स्टेन के रूप में याद रखिए। क्यों? क्योंकि यहाँ पर हमने Haematoxylin को प्राइमरी स्टेन या कि न्यूक्लियर स्टेन नाम दिए थे, तो इयोसिन को काउंटर स्टेन नाम देंगे, ठीक ना। यूजेस की अगर यहाँ पर हम बात करेंगे तो इसका यूज किया जाता है as a counter stain of the cytoplasm, मतलब साइटोप्लाज्म को स्टेन करने के लिए। साथ ही ये कनेक्टिव टिश्यू एंड मैट्रिक्स हैं, जितने भी मैट्रिक्स और कनेक्टिव टिश्यू होते हैं उन सभी को स्टेन करता है, ठीक ना। जब ये स्टेन करेगा तो ये rosy red to pink colour का है प्रोवाइड करेगा। ये कलर से हम हमने हाईलाइट कर दिया, तो याद रखिएगा, ठीक ना। Xanthine group of the dye, ठीक ना, ये किस डाई के ग्रुप का होता है, जेंथीन का है, ठीक ना। ये आपको समझ में नहीं आया होगा, लेकिन जब हम डाई थ्योरी पढ़ाएंगे तब आपको समझ में आ जाएगा, ठीक ना। सिर्फ इतना अपने माइंड में नाम याद रखिए इसका कि xanthine group of the dyes का ये रहता है, जो कि किसके साथ ये स्ट्रक्चर बनाता है अपना केमिकल स्ट्रक्चर टेट्रा ब्रोम ब्रोमोफ्लूरेसेंसी, ठीक ना। किसके साथ ये कॉम्बिनेशन कर रहा है, टेट्रा ब्रोमोफ्लूरेसेंसी। इयोसिन जो होता है बेसिकली तीन टाइप्स का होता है, इयोसिन बाई, इयोसिन बी और इथाइल इयोसिन, तीन होते हैं इसमें, क्लियर। इयोसिन बाई को हम येलो इयोसिन भी कहते हैं और इयोसिन बी को हम ब्लू इयोसिन भी कहते हैं। लेकिन इसमें जो इयोसिन बाई होती है ये मोस्ट कॉमनली यूज की जाती है, ठीक है ना, जो कि ये तीन में से कह सकते हैं कि सबसे अच्छी मानी जाती है जो इयोसिन बाई होती है, क्लियर। बाई मतलब होता है येलोविश या कि येलो कलर का है। इयोसिन जो होती है सोल्यूबल होती है वाटर और एल्कोहल दोनों के साथ में, ये चीज आप हमेशा अपने माइंड में रखिएगा। एक्वा सॉल्यूशन के रूप में यहाँ पर वन परसेंट इयोसिन को डिस्टिल वाटर में ऐड करते हैं, डिस्टिल वाटर अल्कोहल सॉल्यूशन में मिक्स करते हैं। देन इसके बाद zero point five percent in ninety five percent ethyl alcohol, इन सभी को मिक्स करके आप तैयार कर लेती हैं एक्वा सॉल्यूशन के रूप में इयोसिन को, ठीक है। अब यहाँ पर हम जितना भी दोनों की जानकारी दिया कि इयोसिन और Haematoxylin, इन दोनों के बारे में होल जानकारी दे दिया। अब यहाँ पर हम डायरेक्ट बात करेंगे H and E staining haematoxylin and eosin के बारे में, ठीक है ना। इसको भी आप समझ लेते क्योंकि एक ही lecture में पूरा हम कंप्लीट कर रहे हैं। तो सबसे पहले थोड़ी सी इसका इंट्रोडक्शन समझेंगे। वही चीज है कि एलम जो होता है वो एज अ Mordant के रूप में काम करता है। जब आप Haematoxylin को इसके साथ ऐड करेंगे तब, क्यों? क्योंकि Haematoxylin अपने आप में जब ये सिंगल रहेगा, सिंगल डाई के रूप में रहेगा, तो इसके अंदर इतनी एफिनिटी नहीं होती, इतनी कैपेबिलिटी नहीं होती है कि वो न्यूक्लियस को ब्लू कलर प्रोवाइड कर सकें, ठीक है ना।
A turn red in the presence of the acid and differentiation is achieved by treating the tissue with the acid alcohol. यहाँ पर एक एसिड अल्कोहल की यूज किया जाता है जो कि डिफरेंशिएशन का काम करता है, उसके बारे में भी समझेंगे। सबसे पहले यहाँ पर हम समझ लेते हैं इसके principle को। principle को इसमें से समझिए। एक्चुअल में यहाँ पर principle पे आने से पहले दो चीज समझेंगे। ये होता है साइटोप्लाज्म और यहाँ पर होता है सेंटर में न्यूक्लियस, ठीक है ना। तो ये क्या होगा, यहाँ पर ये न्यूक्लियस होगा और ये पॉइंट जो है तो ये साइटोप्लाज्म है। तो न्यूक्लियस के अंदर क्या प्रेजेंट होता है, डीएनए आरएनए होता है, ठीक है ना। और जो साइटोप्लाज्म है वो पूरा कैसा है, साइटोप्लाज्म के ऑर्गेनेल्स के रूप में प्रेजेंट है। तो जो डीएनए आरएनए होता है, ठीक है, इस चीज को समझिए, वो एक तरह का है एसिडिक के कंपोनेंट्स के रूप में काम करता है और साइटोप्लाज्म में जितने भी ऑर्गन प्रेजेंट होती हैं तो वो सभी क्या करती हैं, करती हैं बेसिक कंपोनेंट्स के रूप में काम करती हैं। ये पहले आप principle को समझिए, ठीक है ना। तो यहाँ पर वही पॉइंट लिखा है, the acidic component of the cells has the affinity to the basic dyes, ठीक है ना, and basic component of the cells has affinity to the acidic dye. कहने का मतलब यहाँ पर ये है कि जो एसिडिक कंपोनेंट होंगे सेल्स वो अपनी एफिनिटी को बेसिक डाइज के साथ कंपेयर करेंगे, ठीक ना, कंबाइन करेंगे, और जो बेसिक कंपोनेंट्स होंगे सेल्स के वो अपनी एफिनिटी को एसिडिक डाई के साथ क्या करेंगे, कंबाइन करेंगे। तो यहाँ पर वही पॉइंट आपको बताया कि जो एसिडिक कंपोनेंट्स होंगे तो डीएनए आरएनए मतलब कि न्यूक्लियस हो जाएंगे और जो बेसिक कंपोनेंट हो जाएंगे वो साइटोप्लाज्म रहेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर हम बात करेंगे यहाँ पे कि इन Haematoxylin एंड इयोसिन, मतलब Haematoxylin और इयोसिन में haematoxylin stain the acidic part of the cells हैं, ठीक ना। Haematoxylin जो होता है एसिडिक पार्ट को स्टेन करेगा, that is nucleus, ठीक ना, न्यूक्लियस को स्टेन करने काम करेगा। So haematoxylin is called as a nuclear stain, इसलिए इसको neuclear stain कहा जाता है। जबकि while eosin act as the acidic stain, मतलब कि ये एसिडिक स्टेन मतलब कि एक्ट तो करेगा, मतलब कि एसिडिक स्टेन की तरह काम करेगा, लेकिन bind with the basic part of the cells, की किसके साथ जाकर के बाइंड करेगा, जो बेसिक पार्ट सेल्स के हैं उसके साथ ये बाइंड करेगा, that is cytoplasm. और साइटोप्लाज्म को जब स्टेन करेगा तो साइटोप्लाज्म जो होता है ये पिंक कलर का प्रोवाइड होगा। Clear, this is the principle of the H and E staining. Clear, अब principle आप समझ गए। तो अब यहाँ पर requirement की जरूरत पड़ेगी क्योंकि हम यहाँ पर प्रोसेस करेंगे। तो यहाँ पर जाइलिन आप यूज करेंगे फर्स्ट और सेकंड दो कंटेनर के रूप में, टेन परसेंट फॉर्मालिन भी यूज करेंगे, एल्कोहल भी यूज कर सकते हैं सेवेंटी से लेकर के नाइन्टी फाइव या कि एब्सोल्यूट अल्कोहल हंड्रेड परसेंट first और सेकंड, ठीक है ना। वन परसेंट लिथियम बाइकार्बोनेट भी यूज कर सकते हैं, हिस्टोकाइनेट मशीन का नाम है उसको भी यूज कर सकते हैं, माइक्रोटोम भी यूज कर सकते हैं सेक्शन कटिंग के लिए, माइक्रोटोम नाइफ भी यूज कर सकते हैं ब्लॉक को कट करने के लिए, डीपीएक्स माउंट यूज करेंगे, जालिन यूज करेंगे और H and E staining use करेंगे।
माइक्रोस्कोप यूज करेंगे, लाइट या कि इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप, दो में से कोई भी आप यूज कर सकते हैं। ये सभी रिक्वायरमेंट अपने माइंड में रखिएगा, ये जरूरी है। क्लियर। अब यहाँ पर और हम समझेंगे कि composition of the haematoxylin stain, ठीक ना, जो हम Haematoxylin स्टेन तैयार करने जा रहे हैं उसका कंपोजिशन क्या क्या है। तो सबसे पहले हम हैरिस Haematoxylin के बारे में समझेंगे। इसमें एक्चुअल में करते यहाँ सिंपल तरीके से वन ग्राम Haematoxylin लेंगे और टेन एम एल इथेनॉल, ठीक है ना, दोनों को मिक्स करेंगे और साथ में ट्वेंटी ग्राम अमोनियम एलम को हॉट वाटर में, क्लियर, यहाँ पर कॉमन हो, कॉमन होना चाहिए। इन सभी को मिक्स करके तैयार कर लेंगे और उसको बॉईल करेंगे, ठीक ना। बॉईल करने के बाद 0.5 ग्राम मर्क्यूरिक ऑक्साइड ऐड करेंगे, ठीक ना। इतना सोल्यूशन जब ऐड करेंगे और ये पूरा हम किसमें तैयार कर लेंगे, इस तरीके से एक जो कपलिंग जार होता है उसमें तैयार करेंगे, ठीक है, क्लियर। इस तरीके से तैयार कर लेंगे तो ये हैरिस Haematoxylin स्टेन तैयार हो जाएंगे। सेकंड हम इयोसिन को स्टेन तैयार करेंगे तो इसमें हम बाइओसिन वन ग्राम यूज करेंगे, डिस्टिल वाटर 80 एम एल और इथेनॉल 320 एम एल। इन सभी को मिक्स करने के बाद उसमें glacial acetic acid two drop add कर देंगे तो ये कौन सा स्टेन प्रिपेयर हो जाएगा, इयोसिन, ठीक है ना। इयोसिन को भी एक इस तरीके से कपलिंग जार कंटेनर में प्रिपेयर करेंगे। नेक्स्ट आपको जरूरत पड़ सकती है कपलिंग जार। कपलिंग जार कुछ इस तरीके से होता है, इसके अंतर्गत ये कपल बने होते हैं, ठीक ना, कॉर्नर स्लाइड को रखने के लिए, ठीक है ना। सबसे पहले अगर इसकी थोड़ी सी हम चर्चा कर लेते हैं, सबसे पहले जब इसको तैयार किया गया, मतलब कि प्रिपेयर किया गया था, तो ग्लास के रूप में प्रिपेयर किया गया, लेकिन लेबोरेटरी में सबसे ज़्यादा इसकी जो होता है नीड होने लगी, जरूरत होने पड़ी, तो अब ये प्लास्टिक का भी बना करके ये अवेलेबल करने लगे इंडस्ट्रीज में। क्यों? क्योंकि ग्लास जो होता है तो इसमें डिसएडवांटेज है कि टूटने का डर ज़्यादा बना रहता है और लॉन्ग टाइम तक ये चलता भी नहीं है, इसलिए यहाँ पर प्लास्टिक का यूज़ होने लगा। और यहाँ पर स्लाइड रैक भी आप यूज़ करेंगे स्लाइड को स्ट्रक करके स्टेन करने के लिए। कुछ इस तरीके से आप देख सकते हैं कलरफुल में स्टेनिंग के लिए स्लाइड इसमें पुटअप की गई है, ठीक है। और भी आप रिक्वायरमेंट के रूप में यूज करेंगे 0.5% हाइड्रोक्लोरिक एसिड और 5% अमोनियम वाटर यूज करेंगे, जालिन यूज करेंगे, डीपीएक्स माउंट के रूप में यूज करेंगे, एल्कोहल यूज करेंगे 80, 95 और 100 एम एल और एब्सोल्यूट एल्कोहल। इन सभी को आप यूज कर सकते हैं एज ए रिक्वायरमेंट के रूप में। क्लियर। अब चलिए यहाँ पर हम समझ लेते हैं सबसे पहले इसकी procedure कि जो हम करने जा रहे हैं स्टेनिंग, इसकी procedure क्या है। देखिए एक्चुअल में अगर टेक्नीशियन एक्सपर्ट होगा तो वो क्या करता है कि डी पैराफिनाइजेशन की जो फर्स्ट स्टेप होती है तो वो डी पैराफिनाइजेशन कर देता है, ठीक है ना। अगर डी पैराफिनाइजेशन ये प्रोसेस नहीं किया है तो आपके पास अगर स्लाइड आ रही है तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, डीपैराफिनाइजेशन करेंगे। डीपैराफिनाइजेशन का मतलब होता है removal of the paraffin wax अंदर टिश्यू सेक्शन स्लाइड। जो टिश्यू सेक्शन स्लाइड में रखा हुआ है तो वहां से आप पैराफिन वैक्स को रिमूव करेंगे और ये जो रिमूव करने की प्रोसेस होती है उसी को बोला जाता है डीपैराफिनाइजेशन। तो इसको रिमूव करने के लिए दो तीन तरीके से मेथड अप्लाई की जा सकती है। एक तो आप जो स्लाइड होती है उसको फ्लेम में लाइए, ठीक ना, बर्नर फ्लेम में, तो उससे रिमूव हो जाएगा। या कि इसको आप क्या करिए कि जैसे फ्लेम हो गया तो आप जालिन में वन डिप कर दीजिए तीन से चार मिनट के लिए, तो और अच्छे से हो जाएगा। या कि आपके पास स्लाइड वार्मिंग टेबल होता है वहां पर भी स्लाइड को रख दीजिए, उससे भी पैराफिन वैक्स रिमूव हो जाएगा। Then इसके बाद आप जालिन कंटेनर में एक बार पुट करिए दो तीन से चार मिनट के लिए, तो और अच्छे तरीके से डीपैराफिनाइजेशन हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर प्रोसेस की जाएगी रिहाइड्रेशन। रिहाइड्रेशन का मतलब होता है add to water अंदर टिश्यू, ठीक ना, मतलब कि टिश्यू में वाटर को ऐड करने की जो प्रोसेस होती है उसको बोला जाता है rehydration. The place the slide in the decrease concentration of the alcohol like 100%, 95%, 80 और 60% है, ठीक ना। मतलब कि आप एब्सोल्यूट अल्कोहल से ऐड करके 60% तक लाइए तो वाटर कंटेंट उसके अंदर पिनिट्रेट हो जाएगा। Then इसके बाद आप tap water, running tap water से इसको रिंस कर दीजिए। Then इसके बाद डिस्टिल वाटर से इसको रिंस कर दीजिए एक से दो मिनट के लिए, ठीक ना। फिर अप्लाई करिए यहाँ पर न्यूक्लियर स्टेन। न्यूक्लियर स्टेन जो होता है तो Haematoxylin स्टेन होता है, क्लियर। तो stain the section with the haematoxylin solution for three to five minutes, then wash in the running tap water R T W, ठीक है ना। तो आप तीन से पाँच मिनट के लिए इसको स्टेन करिए हिमेटो Haematoxylin सॉल्यूशन के साथ में, स्टेन के साथ में। और एक चीज आपको बता दें, यहाँ पर जो टाइमिंग दी जाती है तो ये डिपेंड करता है कि वो स्टेन को आप कितने बार यूज किए हैं। अगर फर्स्ट बार यूज कर रहे हैं, सेकंड बार यूज कर रहे हैं तो तीन से पाँच मिनट का टाइम लेगा। लेकिन वही स्टेन को आप रिमूव नहीं कर रहे हैं, बार बार यूज कर रहे हैं तो वो फाइव मिनट भी ले सकता है, टेन मिनट भी ले सकता है स्टेन होने के लिए। तो ये डिपेंड करता है कितने बार आप स्टेन को यूज किए। नेक्स्ट प्रोसेस यहाँ पर आएगी डिफरेंशिएशन की। डिफरेंशिएशन का मतलब क्या है कि जो एक्सेस Haematoxylin स्टेन स्लाइड में लगा हुआ है उसको रिमूव कर देगा न्यूक्लियस को स्टेन करके। तो quickly dip the slide in and out to the zero point five percent hydrochloric acid, मतलब कि आप स्लाइड को डालिए और आउट कर लीजिए, निकाल लीजिए, ठीक ना। Quickly rinse the slide running tap water for the sixty to sixty second, मतलब तीस से साठ सेकंड तक आप रनिंग टैप वाटर में दीजिए तो और अच्छे से वो रिंस हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर स्टेप्स आती है ब्लूइंग की, ठीक ना। ब्लूइंग की प्रोसेस होती है तो ब्लूइंग में करते क्या है कि जो स्लाइड आप है तो उसको several time five percent diluted ammonia water में पुट करिए, then इसके बाद उसको वॉश कर दीजिए रनिंग टैप वाटर में, तो उस तरीके से ये ब्लूइंग की प्रोसेस हो जाती है, ठीक है।
ऐसा क्यों किया जा रहा है? क्योंकि जो न्यूक्लियस को स्टेन किया जा रहा है, ठीक है, तो ब्लू कलर का देता है तो वो अच्छे तरीके से ब्लू कलर हो जाए, लेकिन उसके जो आसपास स्टेनिंग लगा हुआ है तो वो रिमूव हो जाए। क्लियर? तो तब तक ये प्रोसेस करना जब तक वो ब्लू कलर अपियर ना हो जाए। क्लियर? नेक्स्ट है साइटोप्लाज्मिक स्टेन। साइटोप्लाज्मिक स्टेन का मतलब यहाँ पर साइटोप्लाज्मिक स्टेन करना है, तो यहाँ पर हम इयोसिन सॉल्यूशन जो अभी तैयार की है उसको स्टेन करेंगे, मतलब इयोसिन स्टेनिंग अप्लाई करेंगे लगभग एक से लेकर के दो मिनट के लिए। नेक्स्ट यहाँ पर प्रोसेस की जाती है डिहाइड्रेशन की। तो डिहाइड्रेशन में क्या किया जाता है कि removal of the water from the tissue, ठीक ना, मतलब कि थोड़ी बहुत जो आप वाटर उसमें लगा होगा तो आप डिहाइड्रेशन की प्रोसेस करेंगे तो इससे ये रिमूव हो जाएगा। तो ये increasing concentration of the alcohol like 80, 90, 100, 100% absolute alcohol for two minutes है। क्लियर? इतने मिनट्स के लिए आप इसको रिहाइड्रेशन सॉरी डिहाइड्रेशन करिए तो अच्छे तरीके से वो डिहाइड्रेट हो जाएगा। नेक्स्ट स्टेप आती है क्लियरिंग की। क्लियरिंग के लिए आप जालिन यूज करिए तो लगभग पाँच मिनट के लिए आप दो कपलिंग जार में ईच बार डालिए, ठीक है ना, पाँच पाँच मिनट के लिए, तो क्लियरिंग की प्रोसेस हो जाएगी। नेक्स्ट जैसे क्लियरिंग हो जाएगी तो आप क्या करिए, यहाँ पर माउंट करिए डीपीएक्स माउंटिंग मीडिया के साथ, ठीक है ना। इसका फुल फॉर्म होता है डाईब्यूटिल पैथलेट जाइलिन, ठीक ना। तो आप इसका यूज करके हैं डीपीएक्स करके यूज करके माउंट कर सकते हैं। लेकिन माउंट क्या होता है, माउंटिंग मीडिया क्या होती है, कैसे की जाती है, इसको हम नेक्स्ट lecture में कंप्लीट करेंगे। सिर्फ आप यहाँ पर इसकी प्रोसेस कमाइए। अब जैसे माउंट हो गया तो देन इसके बाद आप स्लाइड को अपने जो हिस्टोलॉजिस्ट डॉक्टर रहेंगे उसको आप हैंड ओवर करिए, वो माइक्रोस्कोपी करके रिपोर्ट तैयार करके पेशेंट को हैंड ओवर डिस्पैच कर देंगे। क्लियर? तो this is the overall of the staining process है। क्लियर? अब यहाँ पर इसका हम रिजल्ट समझ लेते हैं कि इसके में रिजल्ट क्या है। तो न्यूक्लियस ये कैसा रहेगा, ब्लूइश कलर का देगा, ठीक है ना। और जो साइटोप्लाज्म रहेगा, साइटोप्लाज्म के अंदर present collagen, keratin, colloid, proteins, muscles, ये सभी आपको पिंक कलर के नजर आएंगे। कुछ इस तरीके से आप देख रहे होंगे, ये जो आपको ब्लू कलर का नजर आ रहा है, ठीक ना, ये सभी क्या है, न्यूक्लियस हैं। ये जितने आपको नजर आ रही हैं ये सभी न्यूक्लियस हैं, ठीक है ना, जो कि ये इंडिकेट कर रहा है कि Haematoxylin स्टेन किया है न्यूक्लियस को। और ये जितने भी आपको पिंकिश कलर के नजर आ रही हैं पूरे, ये होती हैं इयोसिन के द्वारा स्टेन होने वाले साइटोप्लाज्म, ठीक ना। कुछ इसमें भी आप देख सकते हैं कि डार्क यहाँ पर पिंक कलर नजर आ रहा है और ये पूरे जितने भी मटेरियल नजर आ रही हैं ये सभी साइटोप्ला सॉरी ये जो ब्लू कलर के नजर आ रहे हैं तो ये न्यूक्लियस है और पिंक कलर का जो नजर आ रहा है तो ये साइटोप्लाज्म है। क्लियर? तो it was all about haematoxylin and eosin. Hope so आपको समझ में आया होगा। एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार, जितने बार हो सके आप लेक्चर लेक्चर को रिपीट देखिए, ठीक ना। बहुत ही इंपॉर्टेंस है ये हिस्टोलॉजी डिपार्टमेंट से लेकर के कंपटीशन में तो इम्पोर्टेंस है, साथ ही साथ ही यहाँ पर जो एकेडमिक एग्जाम देंगे उसके लिए भी ये इम्पोर्टेंस है। क्लियर?
तो होप सो आपको ये lecture समझ में आया होगा। तो देखिए और हमको जरूर अपना फीडबैक दीजिए। Clear, thank you so much.